Hello दोस्तों, सो आप सभी लोग का स्वागत है luupdate के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। और इस वीडियो लेक्चर में we are going to discuss the important question of the third semester of B A L L B. ठीक है, important question of third semester of B A L L B. आप लोगों ने बहुत परेशान कर दिया था हमें कि भैया वीडियो अपलोड करो, वीडियो अपलोड करो, तो लीजिए आज वीडियो भी अपलोड हो गया इसका, थर्ड सेमेस्टर का, आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का। और मैंने आप लोग से पहले भी कहा था कि जब डे, डेट शीट आ जाएगी उसके एक से दो दिन बाद मैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो जो है अपलोड कर दूंगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड वीडियो जो है मैं अपलोड कर दूंगा। और वैसा ही मैं किया। आप लोग परेशान कर देते हो कि भैया अभी कर दो, अभी कर दो, अभी कर दो। तभी क्या होता है कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनाने पड़ते हैं कि हाँ क्या क्या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं, फिर से बाकी लोगों से डिस्कस करना पड़ता है कॉलेज में जा कर के कि हाँ ये आ सकते हैं कि नहीं आ सकते हैं, तब हम लोग आपको बताते हैं कि हाँ ये ये आप लोग पढ़ के जाइएगा। अगर खुद से बताना हो then I can make the video of the important question any time, लेकिन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ वो आना भी तो चाहिए, तो उसके लिए थोड़ा टाइम लगता है। ठीक है, सो अगर आप लोग को कुछ भी इनकन्वीनियंस या कुछ भी दिक्कत हुई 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 हो तो सॉरी फॉर that thing. और चलिए डिस्कस करते हैं आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, सारे सब्जेक्ट का जो है मैं एक ही वीडियो लेक्चर में डिस्कस करूँगा आज। ठीक है, सो पहला जो आप लोग का पेपर है वो है पॉलिटिकल साइंस का। Political science paper third means मतलब पॉलिटिकल साइंस पहले सेमेस्टर में भी पढ़ाया जाता है, सेकेंड सेमेस्टर में भी पढ़ाया जाता है और थर्ड सेमेस्टर में भी पढ़ाया जाता है, इसीलिए ये थर्ड यहाँ पे लिखा है। ठीक है, सो आइए पहला क्वेश्चन है, कलर मैं पहले चेंज कर लूँ पेन का, तो आप लोग को देखने में भी बढ़िया लगेगा और हमें लिखने में भी अच्छा लगेगा, क्यों। So the first question is definition and function of law. ठीक है, question second will be What do you understand by by law and also elaborate elaborate इसको erase करते हैं, and also elaborate the relation between law and morality। आई बात समझ में? क्वेश्चन थर्ड, ठीक, क्वेश्चन थर्ड में आप लोग लिख लीजिएगा कि what do you understand by custom, also tells about the essential elements of valid custom. Question fourth will be how the precedent is a source of a law, is one of one of the source of law. Explain it about, explain it, ठीक है। Now the fourth question will be, fourth fourth question तो हो ही गया, फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ठीक है। What is the legislation, या ऐसे आप लोग इसको कर लीजिएगा, how legislation is act like a great source of law in modern era. ठीक है, define also its type. Legislation के आपको टाइप बताने हैं। ठीक है, आई बात समझ में। अब आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये कौन सा क्वेश्चन था? Question number fifth, question six. So question six will be what do you, question six, what do you understand by separation of power and rule of law. ठीक है, question seventh will be what are the salient feature of Indian Constitution. ठीक है, question eight will be jurisdiction of the High Court. ये आप लोग पढ़ के जाइएगा। ठीक है, jurisdiction of the High Court, क्योंकि कोई jurisdiction of the Supreme Court तो आप लोग कॉन्स्टिट्यूशन में ही पढ़ लिए होंगे, तो अगर आपने वहाँ से पढ़ लिया तो अगर suppose if the jurisdiction of the Supreme Court is asked in your political science, then you can write the content whatever uh, I have teached you in the constitution. तो वही सेम आप लोग यहाँ पे भी लिख देना। ठीक है, लेकिन बहुत कम चांस है कि जुरिस्डिक्शन जो है सुप्रीम कोर्ट का पूछे इस पॉलिटिकल साइंस में, हाई कोर्ट का मैक्सिमम पूछा जाता है। ठीक है, question number ninth will be यूनाइटेड नेशन के बारे में पढ़ लीजिएगा और यूनाइटेड नेशन के जो एजेंसीज हैं उनके फंक्शन के बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आई बात समझ में। क्वेश्चन टेन पढ़ लीजिएगा आप लोग, balance of power, balance of power, international international terrorism and security. इसमें क्या होता है कि ये जो क्वेश्चन मैं बताया question number tenth, it may be asked in your exam in a part wise, in a sub part, means कि बैलेंस ऑफ पावर और इंटरनेशनल टेररिज्म एक पार्ट में दे दे and what do you understand by the security एक पार्ट में दे दे। मतलब ये टोटल एज अ सोल चौदह नंबर के क्वेश्चन बहुत रेयर ऑफ रेयरेस्ट केस में बनता है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर टेंथ है या जो फोर्थ यूनिट का फोर्थ यूनिट का जो लास्ट टॉपिक है बैलेंस ऑफ पावर या इंटरनेशनल टेररिज्म या peace and security, so it may be और it shall be asked in the two sub part, ठीक है। तो सात सात नंबर के वो पूछे जाएंगे। अब ऐसा नहीं कि बैलेंस ऑफ पावर चौदह नंबर का ही पूछ देगा, ऐसा नहीं पूछता है, ठीक है। सो I hope कि this the important question of the political science is being clear to you. तो चलिए अब अगला जो सब्जेक्ट है आपका वो है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। तो कॉन्स्टिट्यूशन का देख लेते हैं important. So question number first will be, आप लोग देख लीजिएगा, salient salient feature of Indian constitution. अगर आप एक या एक क्वेश्चन तैयार करते हो then you can also write the answer in the political science subject also if the question is asked that कि what do you understand by the salient feature of Indian constitution, ठीक है। तो अगर uh, ये तैयार करते हो तो आपका कॉन्स्टिट्यूशन uh, में भी और पॉलिटिकल साइंस दोनों में भी हेल्प करेगा, ठीक है। Now question number second will be federalism के बारे में पढ़ लीजिएगा। What do you understand by federalism?
Is India is is India a federal country? Now question number third will be legislative legislative power, पढ़ लीजिएगा आप लोग, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्थ मीन्स कि जब डिवीजन ऑफ पावर पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, so in that we see that कि आ, जब लेजिस्ले उसमें जब लेजिस्लेटिव डिवीजन पढ़ते हैं, ठीक है, तो उसमें हम देखते हैं कि कैसे सब्जेक्ट मैटर से पावर डिवाइड होता है, शेड्यूल सेवन में बताया गया है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें आपको लेजिस्लेटिव पावर में पढ़ने हैं। आई बात समझ में? टेरिटोरियल डिवीजन पढ़ते हैं हम लोग, सब्जेक्ट मैटर डिवीजन पढ़ते हैं हम लोग, ठीक। सो मैंने करा रखा है। So if you have any doubt then you can ask, then you can watch my the uh, video which I have uploaded in the uh, L U update app, ठीक। Now question number fourth will be, what do you understand by administrative power? Question number fifth will be, question number fifth में पढ़ लीजिएगा आप लोग पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस के बारे में। What do you understand by parliamentary, ठीक है। इसमें लेजिस्लेटिव पावर में आप लोग टेरिटोरियल नेक्सस देख लीजिएगा क्या होता है, ठीक है, लिख दीजिएगा आप लोग अगर एग्जाम में आता है तो, ठीक। इसमें डॉक्ट्राइन भी लिख लिख दीजिएगा आप लोग, डॉक्ट्राइन ऑफ हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का डॉक्ट्राइन लिख दीजिएगा क्या होता है, ठीक है। Doctrine of pith and substance का लिख दीजिएगा क्या होता है, ऑफ पिथ एंड सब्सटेंस, ठीक, पहला, दूसरा, तीसरा, मैं बता रहा हूँ क्या क्या सब पॉइंट इसमें आपको इंक्लूड इंक्लूड करना ही करना है, ठीक है। And you can also write the doctrine of colourable legislation, doctrine of colourable legislation, ठीक। Now question number six will be, what do you understand by understand by executive power, ठीक है। इसमें आपको प्रेसिडेंट के बारे में भी लिखना है, ठीक। Now question number seventh will be jurisdiction of Supreme Court, ठीक है। So in this question you have to write article one thirty one, one thirty two, one thirty three, one thirty four, ठीक है, और वन थर्टी सिक्स, ये सब सारे आर्टिकल आपको मेंशन करने हैं। आई बात समझ में? Now question number eight will be appointment and transfer of जजेस, इनके बारे में आप लोग देख लीजिएगा। Question number ninth will be what are the different types of emergency, या तो इसको इस फॉर्मेट में आप लोग पढ़ लीजिएगा। What is national emergency and how it is differ from state emergency, ठीक। Question number tenth will be What do you understand by amendment of the constitution. ये क्वेश्चन नंबर टेंथ हो गया। ये इतना आप लोग करके जाइएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और एडिशनल क्वेश्चन एक और मैं बता देता हूँ, अगर टाइम मिलेगा तो कर लीजिएगा, नहीं टाइम मिलेगा तो भी छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। वो है contractual, what do you understand by understand by contractual and tortious tortious liability of, इसको भी मैंने luupdate app पे करा रखा है ये भी क्वेश्चन, ठीक है। So I hope this thing is also being clear to you. Now moving toward the next subject, that is family law. Family law, और उसमें हम पहले हिंदू लॉ का देखेंगे important question. So question number first, so question number first में आप लोग लिख लीजिएगा, who is Hindu and also elaborate the sources of Hindu law, ठीक है। Question question number second will be what are the condition, what are the essential conditions of Hindu marriage, ठीक है, आई बात समझ में। Question number third will be what are the essential criteria of an adoption, ठीक है, and also briefly explain its effect, ठीक। Question number fourth will be kinds and power of kinds and power of guardian under Hindu Minority and Guardianship, spelling आप लोग देख लीजिएगा थोड़ा, Act nineteen fifty six. Question number fifth will be maintenance under Hindu Adoption and Maintenance Act nineteen fifty six. इसमें आपको क्या क्या पढ़ने हैं, तो section eighteen, nineteen and twenty, ठीक है। Now question number six will be, ये तो पांच क्वेश्चन हिंदू लॉ के हो गए, अब आइए मुस्लिम लॉ के देख लेते हैं। तो question number six will be what are the essential requisite of Muslim marriage, ये देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। Now question number seventh will be what do you understand by the mehr, means definition and kinds of mehr, ठीक है। मेहर और डावर अप्रोक्सीमेटली सेम होते हैं, ठीक है, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंस डिफरेंस होता है, ठीक है, बट एकेडमिक्स लेवल पे एकेडमिक्स लेवल पे आ, मतलब एक ही करके पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो you have to go with the definition and kinds of mehr, तो आपको इस, इसको पढ़ के जाना है, ठीक है।
Now the eight question will be question number eight, what do you understand by talaq and what are the different modes of giving talaq। ये भी देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं। Now question number ninth will be maintenance under maintenance under Muslim personal law, ठीक है। और सीआरपीसी में, सीआरपीसी छोड़ दीजिए, सीआरपीसी अभी आप लोग तो पढ़े नहीं है। और जब आप मेंटेनेंस अंडर मुस्लिम लॉ पढ़े होंगे या जब मैं पढ़ाया था तो उसमें मैंने protection of right on divorce act nineteen eighty six के बारे में भी बताया था कि वहाँ पे भी मेंटेनेंस के बारे में बताया गया, तो वो भी एक पार्ट है, ठीक है। मतलब कि उसका भी एक फर्दर डेवलपमेंट हुआ कि कैसे मेंटेनेंस एक कॉन्स्टिट्यूशन के पार्लियामेंट के द्वारा एक अमेंडमेंट किया गया और वो एक एक्ट पास किया गया नाइनटीन एट्टी सिक्स में to provide the maintenance of wife under Muslim law, ठीक है। सो मोटा मोटी आप लोग maintenance under Muslim personal law होता क्या ये देख लीजिएगा लोग, ठीक है। उसमें ये सारे कवर हो जाएंगे। वह Muslim women protection of right on divorce act nineteen eighty six का जो एक एक्ट बना था, ये मैंने आप लोग को पढ़ाया, तो अगर कंफ्यूजन होगा तो उस वीडियो को एक बार और आप लोग रिफर कर लीजिएगा, ठीक है। Question number tenth will be, question number tenth में आप लोग आ, लिखना हो, अगर नाइन्थ क्वेश्चन तो मैंने बता दिया, अगर इतना करके जाओगे तो हंड्रेड परसेंट आपके छः सात क्वेश्चन तो मिल जाएंगे, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, kinds and power of guardian under Muslim law, ठीक। सो ये आपके फैमिली लॉ के भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गए। नाउ अब आइए देखते हैं लॉ ऑफ क्राइम में क्या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, ठीक। Law of crimes. तो क्वेश्चन फर्स्ट तो क्वेश्चन फर्स्ट में आप लोग देख लीजिएगा stages and stages and element of crime, ठीक है, स्टेजेस और एलिमेंट ऑफ क्राइम आप लोग देख लीजिएगा, ठीक। और इसमें आप लोग एक जब आप लोग स्टेजेस पढ़ोगे, स्टेजेस ऑफ क्राइम में इंटेंशन, प्रिपरेशन, अटेम्प्ट, कमीशन जब आप लोग पढ़ोगे तो इसमें आप लोग जो है difference between preparation and attempt भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है, कि क्या क्या इन दोनों में डिफरेंस होता है, प्रिपरेशन में और अटेम्प्ट में। ये इसी का पार्ट बनता है। Question number second will be, question number second आप लोग देख लीजिएगा प्राइवेट डिफेंस, और private defence related to to body देख लीजिएगा, ठीक है, बॉडी एंड प्रॉपर्टी। इसमें आपके ज़्यादा सेक्शन है, नाइन्टी सिक्स से लेकर के वन जीरो सिक्स तक है, तो आपको चार छः दस सेक्शन पढ़ने हैं। तो अगर आप लोग इतना पढ़ लोगे तो आपके यहाँ प्राइवेट डिफेंस से एक से दो क्वेश्चन बनते हैं, तो यहाँ से आपके वो क्वेश्चन निकल जाएंगे, ठीक। Question number third will be what do you understand by constructive joint liability, ठीक। Question number fourth will be what do you understand by common intention, how it is differ from common object. आई बात समझ में? ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप लोग देख लीजिएगा, definition and essentials of abatement. Question number six आप लोग देख लीजिएगा, कॉन्स्पिरेसी के बारे में। ठीक। Now question number seventh will be theories of punishment, theories of punishment आप लोग देख लीजिएगा। ठीक। And question number eight will be difference between life imprisonment and death penalty. और लाइफ या तो ऐसे पूछ सकता है कि what do you understand by the life imprisonment and differentiate it with the life of death penalty, या ये भी पूछ सकता है कि what do you understand by the death penalty and it is it is right to give the death penalty to the culprit. तो ये ऐसा आपका ओपिनियन पूछ सकता है। तो मोटी मोटा ये है कि आपको लाइफ इम्प्रिजनमेंट और डेथ पेनल्टी के बारे में पढ़ के जाना है। और एक चीज़ मैंने इसमें स्किप कर दिया है, क्या? Mistake, judicial and executive acts, accident, necessity, infancy, insanity, intoxication, consent and good faith. Means कि जो आपका पोर्शन, एक सेकेंड, जैसे मैं यहाँ पे आपको बताऊं, जब आप लोग जनरल एक्सेप्शन पढ़ते हो, अभी क्या है कि अभी नॉलेज आपको गेन नहीं करना है, अभी क्या करना है, so you have to study according to the perspective of our semester exam. तो जैसे कि आप लोगों ने जनरल एक्सेप्शन जब पढ़ा था I P C में, या जो मैंने पढ़ाया था, तो इसमें मैंने बताया था कि it is given from section seventy six to one zero six, और ये दो पार्ट में डिवाइड था, from section seventy six to ninety five और ninety six to one zero six. तो ये वाला जो पोर्शन है इसको मैं टोटली स्किप कर दिया हूँ, क्यों? इससे आपके दो क्वेश्चन बनते हैं, दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है। सो अगर आप इसको पढ़ने बैठोगे तो बहुत बड़ा चैप्टर है। अब यहाँ पे देखो चार सेक्शन ये हो गया अस्सी और दस नब्बे और पाँच पंचानवे, ठीक है, पाँच चार नौ उन्नीस सेक्शन आपको पढ़ने पड़ेंगे और ये बहुत लेंदी पोर्शन है ये। ठीक है, तो इसलिए मैंने इसको जानबूझ के स्किप करा दिया। इससे भी क्वेश्चन आएंगे, लेकिन if you can recall और you can learn all this question then there will be no any necessity to read this section. ठीक है, अगर आप इतना पढ़ ले जाते हो तो इसकी ज़रूरत नहीं है कि आपको ये पढ़ने की भी आवश्यकता हो। ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसको जानबूझ के स्किप कर दिया। सो, अगर आपके पास टाइम बचेगा तो ये भी पढ़ लीजिएगा, लेकिन मैं तो कहूँगा कि इतना पढ़ के जाना आपका सिक्स टू सेवन्थ क्वेश्चन जो है वो हंड्रेड परसेंट मैच कर जाएगा। चलिए अब आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, अगला सब्जेक्ट देखते हैं, सोशोलॉजी। ठीक है, तो सोशोलॉजी में पहला क्वेश्चन है, question first, meaning comma development of social work, आप लोग देख लीजिएगा। Question number second will be methods of social work देख लीजिएगा। ठीक है, आई बात समझ में। Question third will be social legislation देख लीजिएगा आप लोग। Question fifth will be code of ethics of social worker देख लीजिएगा। ठीक है, question number fifth will be role of civil societies in social change, ये देख लीजिएगा आप लोग। Question number sixth will be women welfare के बारे में पढ़ लीजिएगा। ठीक है, women well welfare and youth welfare के बारे में पढ़ लीजिएगा आप लोग। Question number seventh will be social work social work and Indian and human right पढ़ लीजिएगा आप लोग।
ह्यूमन राइट्स के बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Question number eight will be, question number eight you can write that कि social work and society registration act eighteen sixty देख लीजिएगा। This is more than the import enough question, ठीक है। सो, इतना आप लोग करके जाओगे तो आपको सेवन टू एट क्वेश्चन जो है मिल जाएंगे। सो I hope कि ये आप लोग को चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक। एक क्वेश्चन और आप लोग लिख लो, question number ninth, social work and cooperative society देख लीजिएगा, ठीक है। अब आइए लास्ट जो आपका सब्जेक्ट बचता है वो है psychology. So question number one will be meaning comma types of attitude and how the attitude is being formed. आई बात समझ में? Question number second will be what do you understand by prejudices? Prejudices के बारे में देख लीजिएगा। Question number third will be determinant या what do you understand by stand by personality and also elaborate the trait comma type theory of personality. Question number fourth will be theories of theories of motivation, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। Question number fifth will be frustration के बारे में देख लीजिएगा, फ्रस्ट्रेशन एंड कॉन्फ्लिक्ट के बारे में देख लीजिएगा आप लोग। Question number sixth will be definition and characteristic of leadership. Question number seventh will be theories of leadership. Question number eight will be what do you understand by Tuckman team building. So this is the whole important question of your all the subject of semester third of B A L L B. So I hope कि ये चीज़ें आप लोग को सारे क्लियर हो गई होंगी। और ये जितना भी मैंने क्वेश्चन बताया है ये सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है कहाँ पे, सो, मैंने डिस्कस किया है L luupdate app पे, ठीक है। So if you want to if you want to be or if you want to study uh, any uh, topic related to the what I have uh, given here, so you can see the uh, L U update app where we have uh, designed a, a very uh, sophisticated batch at the least price. So आप लोग वहाँ पे जा कर के उसको अगर आपने परचेज किया तो वेल एंड गुड, अगर नहीं किया so you can buy it, ठीक है। सो, ये रहे आपके टोटल सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको कहीं भी कुछ भी डाउट हो then you can ask me in the comment section which is given in the app, ठीक है। And you can also ask in the comment section of YouTube, ठीक है। So thank you so much for watching me, have a nice day, take care of yourself, see you in the next video lecture.